BullVsBear तैयार है अरमान और साथ ही नूपुर। आइए TCS नतीजे देने के बाद राय बटी हुई है सबकी, कोई है तेजी के मूड में तो कोई कहता है कि नहीं बहुत ही खराब है। तो इसी पर हमने किया है BullVsBear और, बेयर और हमारे आज के जो जज हैं वो विजय चोपड़ा साहब हैं और आप दोनों को उन्हें प्रभावित करना है। तो शुरुआत कीजिए नूपुर, बताएँ अपने पक्ष में क्या है तर्क।
बिल्कुल सर, TCS के लिए क्वार्टर थ्री नॉर्मली एक सीजनली वीक क्वार्टर होता है, लेकिन वहाँ पे कंपनी ने काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दी। जब टॉप लाइन की बात आती है तो काफ़ी जो अनुमान था उससे काफ़ी बढ़िया टॉप लाइन ग्रोथ आती दिखी। आई की जो ग्रोथ थी वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी, मार्जिन भी लार्जली इन लाइन ही थे। अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर पिछले क्वार्टर से कंपेयर करेंगे तो 50 बेसिस पॉइंट का इंप्रूवमेंट दिखेगा। साढ़े चौबीस परसेंट के मार्जिन इस बार कंपनी ने किए हैं और जो कॉन्स्टेंट करेंसी ग्रोथ आई थी वो 2.2% के आसपास थी। अनुमान से काफ़ी बढ़िया बीट यहाँ पे हमें नजर आया था। आगे चलकर भी जो कंपनी की पाइपलाइन है वो काफी स्ट्रांग है। वेंडर कंसोलिडेशन अब कंपनी देख रही है, क्लाउड पे फोकस है कंपनी का, दोनों ही जो चीजें वो काफी स्ट्रांग है और मार्जिन भी इंप्रूव होते नजर आएँगे, ऐसा मैनेजमेंट ने कहा उनकी कमेंट्री में।
देखिए, बिल्कुल सही बात है कि जो मैनेजमेंट, आपने अच्छी बात कही कि मैनेजमेंट कमेंट्री की बात करी। एक तो पहले अगर मुनाफे की बात करें तो मुनाफा तो थोड़ा अनुमान से कमजोर आया था, पर मैनेजमेंट कमेंट्री अगर आप देखेंगे या फिर प्रेस रिलीज आप देखेंगे तो एक चीज आपको क्लियर कट आती हुई दिख रही है। जब वो मैनेजमेंट बोल भी रहे थे, जब TCS के सीईओ बोल भी रहे थे, तब भी वो चीज एपेरेंट थी कि उनका ये एक चीज क्लियर है कि यूरोप में जो सिचुएशन चल रही है उससे वो बिल्कुल अनसर्टेनिटी है। उस पर वो बोल रहे हैं कि वहां पर अभी भी जो वो हमारे लिए एक बड़ा चैलेंज है और रियल बिग इशू उनके लिए अभी भी वो बना हुआ है। अगर आप कॉन्टिनेंटल यूरोप की बात कर रहे हैं तो वहां पर लगभग 16% रेवेन्यू आता है। वहीं आप यूके की बात करेंगे 16%, लगभग जो 30% रेवेन्यू है उसके लिए तो उन्होंने क्लियरली बोल दिया कि अनसर्टेनिटी जो है वो वहां पर बनी हुई है। और उसी के साथ साथ अगर आप देखेंगे तो टोटल जो उन्होंने बेसिकली एक चीज उन्होंने क्लियर कर दी है कि अभी हम आने वाले समय में जो वहां पर जितना परसेंटेज रेवेन्यू और उसी के साथ साथ नई प्राइस हाइक के साथ जो भी आप देख रहे हैं वहां पर उनको सिचुएशन बहुत अच्छी नहीं दिख रही है। तो इस कारण अब क्या वो ग्रोथ रेट, जब 30% रेवेन्यू उनका वहां पर दिक्कत है तो क्या वो ग्रोथ रेट मेंटेन कर पाएँगे, वही सोचने वाली बात होगी।
बिल्कुल, ग्रोथ रेट मेंटेन होगी कि नहीं तो मैनेजमेंट ने कहा है कि ग्रोथ रेट भी मेंटेन होगी और एफ वाई ट्वेंटी थ्री के जो मार्जिन गाइडेंस है वो भी मेंटेन होंगे। एबिट मार्जिन का जो गाइडेंस दिया है कंपनी ने 25% का, वो भी एफ वाई ट्वेंटी थ्री में पूरा होता दिखेगा, क्योंकि जो ऑपरेशनल एफिशिएंसीज है वो कंट्रोल में है, सप्लाई साइड के जो कंसर्न्स थे वहां पे भी प्रेशर जो था वो अब कंट्रोल में आ चुका है, डील पाइपलाइन स्ट्रांग है और जो डिमांड इन्वायरमेंट की आपने बात की यूरोप में कंसर्न है तो मैनेजमेंट ने कहा है ओवरऑल अगर डिमांड देखें बाकी कंट्रीज का भी तो वो पॉजिटिव है फिलहाल। तो पाइपलाइन स्ट्रांग है, क्लाउड मैनेजमेंट जो कारोबार है कंपनी का वो स्ट्रांग है, मार्केट शेयर बढ़ने वाला है, मार्जिन इंप्रूव होने वाले हैं, तो कोई कंसर्न्स ग्रोथ से यहाँ से निकल के नहीं आते हैं।
देखिए, आपने पाइपलाइन की बात करी, हमको सभी को सभी हर एक जना एनालिस्ट जो है वो एक चीज क्लियर बात बोल रहा है कि हमको हो सकता है कि यूएस में भी एक रिसेशन देखने का मिले।
ऑलरेडी 32 परसेंट के लिए तो गवर्नमेंट जो अगर मैनेजमेंट है वो क्लियरली बोल रहा है कि हम खुद अनसर्टन है, और लगभग 51 परसेंट अगर आप आय देखेंगे कंपनी की जो आती है लगभग नॉर्थ अमेरिका से आती है, तो वहां पर भी आपको ओवरऑल ये जो अनसर्टेनिटी हो सकता है कि जैसे ही चीजें पैन आउट होती हुई दिखे तो वहां पर भी अगले क्वार्टर तक वो ये भी बोलते हुए दिखे कि हमको वहां पर भी अनसर्टेनिटी दिख रही है। उसी के साथ साथ अगर आप देखेंगे कि अब जो प्राइस बढ़ाने की बात बोल रहे हैं कि जो हम कॉन्ट्रैक्ट जिस प्राइस पे करते हैं वहां पर प्राइस बढ़ाने पर मैनेजमेंट ने कहा है कि अभी हमको वहां से कोई प्राइस हाइक नहीं मिल सकता, क्योंकि ऑलरेडी वहां पर एक तो डिमांड की चिंता है तो अभी प्राइस हाइक तो मिल नहीं रहा है, और उसी के साथ साथ जो ट्रेवल कॉस्ट जो बढ़ रहा है उसके कारण हो सकता है कि इनके मार्जिन पर दबाव आता हुआ दिखे। तो ये जो चीज है कि जहां पर उनको प्राइस हाइक नहीं मिल रहा है और ऑलरेडी जो यूएस में अब जो स्लो डाउन की जो बातें चल रही है उसका भी इंपैक्ट इवेंचुअली अभी नहीं कहा हो सकता है, क्योंकि अगर उसके पहले अगर दो तीन क्वार्टर में पहले देखेंगे तो यूरोप के लिए भी इतनी कंपेरेटिवली इतनी नेगेटिव स्टोरी नहीं थी, अब वो आती हुई दिखी तो हो सकता है आने वाले दो क्वार्टर में शायद वो भी होता हुआ दिखे।
सबसे बड़ा कंसर्न शायद आपने मिस कर दिया वो अट्रिशन का था, तो मैं उस पर बता देती हूँ आपको कि वो भी सॉर्ट आउट हो रहा है। काफी छह महीने के बाद जो अट्रिशन रेट है वो पीक आउट हो चुकी है, 21.3% के आसपास वो है फिलहाल। और इनफैक्ट इस क्वार्टर में देखें तो करीबन 2200 एम्प्लॉयज थे जो वहाँ पे डिडक्शन हुआ है, नेट जो लोग छोड़ के गए वो इस बार कंपनी ने अमाउंट वो हेड काउंट दिया है। तो अट्रिशन रेट का जो सबसे बड़ा कंसर्न था वो अब यहाँ से खत्म हो गया। हालांकि TCS हो सकता है कि आपको ग्लोबल मार्केट में प्राइस नहीं बढ़ा रहे हो, लेकिन डोमेस्टिक में भी अब काफ़ी ज़्यादा अच्छी डिमांड है और पाइपलाइन जो है वो काफ़ी स्ट्रांग है। मार्जिन का पॉइंट आपने हर पॉइंट में कहा है, तो यही कहूंगी कि साढ़े चौबीस परसेंट के वो पच्चीस परसेंट का गाइडेंस मैनेजमेंट स्टिक है उस पर।
देखिए, आपने खुद ने एक पॉइंट बोल दिया जो शायद आपने उसको पॉजिटिव लिया, मैं उस चीज को ऐसा लूंगा कि कंपनी का अगर आप देखेंगे TCS के लिए पीएनएल में आपको सबसे बड़ी कॉस्ट क्या दिखेगी, एम्प्लॉय कॉस्ट। उनके लिए सबसे बड़ा असेट ऑब्वियसली हर एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए होता है, पर उनके लिए तो फॉर्चुनेटली अगर आप देखेंगे वहां पे एम्प्लॉय कॉस्ट ही है। तो अगर आप एम्प्लॉइज की काउंट कब कम कब करेंगे, आप कब जॉब कम देंगे एम्प्लॉइज को, क्योंकि जब आपको लगेगा कि मुझे मेरा आउटलुक अनसर्टन है, ये तो लॉजिकल चीज है। तो अगर मुझे ये दिख रहा है कि इतने टाइम बाद अगर वो हेड काउंट है नेट हेड काउंट वो कम होता हुआ दिख रहा है, तो मुझे अनसर्टेनिटी क्लियरली दिख रही है कि यार इतने टाइम बाद ऐसा कैसे हो सकता है। तो डेफिनेटली आपने ये वाला जो पॉइंट पॉजिटिव लिया, मैं उस चीज को बहुत नेगेटिव लेता हूं कि उनको आगे अनसर्टन इतना दिख रहा है फ्यूचर, तो उन्होंने हेड काउंट ही कम कर दिया। तो ऑब्वियसली ये एक जो नेगेटिव पॉइंट हो जाता है। उसी के साथ साथ अगर आप देखेंगे कि कंपनी कंपेरेटिवली, और ये ऐसा नहीं हुआ है कि ये अभी पहले हुआ है, अगर आप देखेंगे कई टाइम बाद ये चीज हुई है, तो ये और एग्रेसिव हो जाता है ये वाली चीज।
आप और मैं अग्री करें ना करें, सीएलएसए की तो आउट परफॉर्मेंस की रेटिंग है और उन्होंने तो अपना लक्ष्य बढ़ा दिया TCS पर।
और उसकी बात अगर नोमुरा की बात करें तो उनका तो रेड्यूस मेंटेन और उन्होंने टारगेट रखेंगे 2850 का कर दिया है।
ओके, तो 3550 से लेकर 2850 दोनों के टारगेट है। ये बावन हफ्तों की ऊपर और नीचे की रेंज नूपुर और साथ ही अरमान ने दी है। दोनों ने अपने तर्क और वितर्क नहीं, वितर्क और कोई तर्क नहीं दिए, सिर्फ तर्क दिए हैं।